कई लोग गाइस अपना वेबसाइट तो बना लेते हैं, लेकिन google Search Console में अपने वेबसाइट को ownership verification कराना भूल जाते हैं। लेकिन देखो कई केस में होता क्या है कि एडसेंस अप्रूवल इसकी वजह से भी नहीं होता है, क्योंकि आपका जो वेबसाइट है कंप्लीटली तरीके से अगर गूगल एडसेंस में यहाँ पर अच्छी तरह से सबमिट नहीं करते हो और यहाँ पर google Search Console में भी ownership verification के साथ एडिशनल verification कराना जरूरी होता है, अगर वो नहीं करते हो तो आपको यहाँ पर प्रॉब्लम हो सकती है। जैसे कि आपको यहाँ पर जब भी आप गूगल एडसेंस के अप्रूवल के लिए डालते हो तो आपका वेबसाइट को अच्छी तरह से चेक किया जाता है कि आपने Search Console में सबमिट कर रखा है कि नहीं, क्या आपने Google Analytics का यूज कर रहे हैं कि नहीं ट्रैफिक को मॉनिटर करने के लिए। तो यहाँ पर देखो जैसा कि नॉर्मली सभी लोग को ownership verification हो जाती है तो यहाँ पर सिर्फ छोड़ देते हैं और वेरीफाई यहाँ पर बहुत सारे मेथड करने होते हैं, जैसे एच टी एम एल कोड को यहाँ पर टैग को वेरीफाई करने होते हैं, फिर Google Analytics का वेरीफाई करना होता है, क्योंकि इससे पता आपको ये चलता है कि आपने आपने अपने वेबसाइट में कहाँ से ट्रैफिक ला रहे हो, कितना ट्रैफिक आपको इनऑर्गेनिक है, कितना ऑर्गेनिक है। देन यहाँ पर Domain provider है, उससे भी यहाँ पर जो verification है कंप्लीट कराने होते हैं। बाकी का टू verification और भी कराने होते हैं, जो भी मैं आपको इस वीडियो में करने वाला हूँ, क्योंकि मैंने यहाँ पर जो ओरिजिनल वेबसाइट है जो आप लोगों के लिए पब्लिकली है उसमें हमने सारा चीज़ यहाँ पर कम्प्लीटली करा रखा है। स्केप्ट में ये दोनों छोड़कर मैंने सारा चीज़ कर रखा है, इसीलिए मैं आपको सारे लोग को बताता हूँ कि कैसे इस तीनों को यहाँ पर कम्प्लीटली करना है। जो ऐसा कि मैंने आपको बताया, इसको अगर आपको कम्प्लीटली ज़रूर करना होता है Search Console में, तभी आपका वेबसाइट को पूरा वेरीफाइड माना जाता है। तो आज हम लोग शुरू से सीखने वाले हैं, जैसे कि मैं बताऊंगा कि ownership verification कैसे करते हैं, उसके लिए मैं एक वेब सेलेक्ट कर रहा हूं। यहाँ पर ये रहा जो blogger पर वेबसाइट है, मैंने यहाँ पर डेमो के लिए ले रखा है। तो मैं आपको बताऊंगा शुरू से कि कैसे वेबसाइट को google Search Console में सबमिट किया जाता है और सारा verification, ownership verification से लेके गूगल HTML code से लेके Tag Manager, Analytics, सारा चीज़ मैं बताऊंगा कि कैसे उसमें कंप्लीट करने होते हैं। सबसे पहले ये डेमो वेबसाइट है, इसमें किसी भी तरह का आर्टिकल्स वगैरह अच्छे से नहीं लिखा है, सिर्फ मैंने नॉर्मली यहाँ पर टेम्पलेट लगा रखा है। तो इसके लिए आपको करना क्या है, ऐड प्रॉपर्टी पर जैसे ही क्लिक करोगे तो दो तरह से आप वेरीफाइड कर सकते हो, बाय Domain और एक बाय यूआरएल। तो बाय यूआरएल के साथ आपको डबल डॉट डॉट भी लगाओगे तो चलेगा, और आपको यहाँ पर बाय Domain के लिए आपको डबल डॉट डॉट हटाना पड़ेगा। तो किसी भी एक यहाँ पर मेथड को सिलेक्ट करना है, देन कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब आपको यहाँ पर थोड़ा सा वेट करना है और यहाँ पर ownership verification यहाँ पर कंप्लीट हो गया। लेकिन कई लोग यहाँ पर यही कर कर छोड़ देते हैं, जो सबसे बड़ी गलती करते हैं, क्योंकि इससे होता क्या है, आपके वेबसाइट में कंप्लीटली तरीके से Search Console में यहाँ पर verification नहीं होने के वजह से आपका यहाँ पर पोस्ट इंडेक्स भी होना बंद हो जाती है। अगर मैं यहाँ पर देखो सेटिंग में आता हूँ google Search Console में, अभी मैंने ownership verification किया है, तो मैं सेटिंग में जैसे ही क्लिक करता हूँ तो मेरा एक चीज़ तो यहाँ पर वेरीफाइड लिख रहा है। देखो यहाँ पर ये जो अफिलिएट प्रोडक्ट है ये भरा भी वेरीफाई लिख रहा है, लेकिन बाकी का यहाँ पर जो चार पाँच है जो यहाँ पर अनवेरीफाइड है, जिसमें किसी भी तरह का टिक नहीं लगा हुआ है। और अभी मैंने आपको बताया कि ये सब भी verification कराने होते हैं, जैसा कि मैंने अभी करा रखा है। तो कैसे करने होते हैं मैं सारा चीज़ मैं बता दूंगा। सबसे पहले देखो एच टी एम एल फाइल को कैसे यहाँ पर verification कराए जाते हैं, तो इसको मैं यहाँ पर थोड़ा सा वेट कर लेते हैं, इसको लास्ट में बताऊंगा। जो जो पहले मैं बता देता हूं। जैसे पहले मैं एच टैग को कैसे verification कराने होते हैं, जो सेकंड नंबर पर इसको कैसे करने होते हैं। तो उसके लिए करना क्या होगा, इसके ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। देन यहाँ पर देखोगे कॉपी कोड दिया जाएगा, ये रहा कोड, इसको कॉपी कर लेना है। और इस कोड को बताया गया कि होम पेज है, जो एच कोड है, एच कोड को हेड सेक्शन के नीचे में आपको पेस्ट करना है। कहाँ पे करना है, सबसे पहले अपने वेबसाइट को ओपन कर लेना है। देन थीम सेटिंग के ऑप्शन पर आपको चले जाना है। यहाँ पर आपको टेम्पलेट जो भी आप इंस्टॉल कर रखे होंगे सारा टेम्पलेट में एच कोड मिल जाते हैं और हेड सेक्शन भी इजीली मिल जाते हैं। एडिट एच पर आपको क्लिक करने होंगे। अब आपको हेड सेक्शन कहाँ मिलेंगे वो भी मैं बता दे रहा हूँ। सबसे पहले देखो, अगर हेड सेक्शन यहाँ नहीं मिल रहे हैं तो आप फाइंड कर सकते हो कंट्रोल एफ कर कर। और अगर देखो उन मेन मेनली जो भी टेम्पलेट इंस्टॉल करते हो ऊपर में ही हेड सेक्शन मिल जाते हैं। जैसा कि मैं यहाँ पर दिखा रहा हूँ, मेरा चार नंबर पर है, तो उसके नीचे में आपको पेस्ट कर देना है। इसके नीचे मैं यहाँ पर इंटर प्रेस करना है, जैसे कि यहाँ पर इंटर मैं प्रेस कर दे रहा हूँ और उसके बाद इसको पेस्ट कर देना है। जैसे मैं इंटर प्रेस करूँगा कंट्रोल भी इसको सिर्फ पेस्ट कर देना है और इसको सेव कर देना है। जैसे ही सेव करोगे थोड़ा सा आपको 10 से 15 सेकंड वेट कर लेना है, क्योंकि प्रोसेसिंग होता है, कोड को अच्छी तरह से सेव होने देता है। उसके बाद आपको करना क्या है मैं आपको बता दे रहा हूँ। इस कोड को सक्सेसफुल सेव होने के बाद आपको यहाँ पर जो मेन यहाँ पर जो एच कोड को कॉपी किया था, सिर्फ आपको वेरीफाई के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर भी दस सेकंड लग सकता है, पाँच सेकंड में देखो ये यहाँ पर सक्सेसफुल हो गया है और यहाँ पर देखो ऊपर में चेकअप हो गया है और सक्सेसफुल वेरीफाइड हो गया है मेरा एच कोड। लेकिन जैसा कि मैंने बताया था कि सारे कोड को मुझे यहाँ पर वेरीफाई करने होंगे, तो सबसे पहले अब मैं Google Analytics का वेरीफाई करता हूँ जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसके बिना यहाँ पर साइट में जो भी ट्रैफिक वगैरह आता है उसको मैं यहाँ पर एनालाइज नहीं कर पाता हूँ। Google Analytics अकाउंट को वेरीफाई करने के लिए आपके पास Google Analytics का अकाउंट होनी चाहिए और उसमें यहाँ पर देखो एडिट एचटीएमएल पर जाकर और यहाँ पर जो यहाँ पर जो ट्रैकिंग कोड है उसको डालना बहुत ज़रूरी है। तो कैसे बनाते हैं वो भी मैं बता दे रहा हूँ। यहाँ पर सिंपल से जाना है और Google Analytics सर्च कर देना है। जैसे ही सर्च करोगे Google Analytics आ जाएगा, जिसमें आपको यहाँ पर सिंपल से अकाउंट बनाना है जो दो सेकंड दो या तीन सेकंड में बन जाएगा। सिर्फ यहाँ पर देखो ओपन कर लेना है। आपने जो भी अकाउंट पहले से वेरीफाई कर रखा है वो ऑलरेडी ओपन हो जाएगा, नहीं कर रखा है तो आपको करने की जरूरत होगी, जो यहाँ पर 10 से 15 सेकंड में भी आपको ऐड हो जाएगा। करने के लिए यहाँ पर देखो जैसे क्लिक करोगे थोड़ा सा आपको वेट करना है क्योंकि साइट यहाँ पर डाउन चलती है। यहाँ पर हमने ऑलरेडी वेबसाइट ऐड कर रखा है, लेकिन उसमें और जो मुझे नया वेबसाइट ऐड करने की जरूरत पड़ेगी, जिसके लिए आपको एडमिन पर क्लिक करना है। एडमिन पर जैसे ही क्लिक करोगे यहाँ पर क्रिएट अकाउंट पर क्लिक कर देना है। देन यहाँ पर आपको यहाँ पर वेबसाइट का यूआरएल को पेस्ट करना है। देखो यहाँ पर सबसे पहले वेबसाइट का नेम, वेबसाइट का नेम जो भी हो, जैसे कि यहाँ पर देखो टेक विद संदीप है तो मैं यहाँ पर टेक विद संदीप लिख लेता हूँ। फिर से मैं बता देना चाहता हूँ, ये मैं वेबसाइट जो सबमिट कर रहा हूँ ये मेरा डेमो वेबसाइट है, डेमो वेबसाइट है, इसको मेन वेबसाइट से कोई लेना देना नहीं है। इसीलिए यहाँ पर देखो टिकअप करना है, उसके बाद नेक्स्ट के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पर वेबसाइट का नेम डाल देना है। प्रॉपर्टी नेम के जगह पर मैंने टेक विद संदीप डाल दिया है। अब अपना कंट्री सेलेक्ट कर देना है। जैसे यहाँ पर देखो आप ये इंडिया से हो तो I N R को सेलेक्ट करना है और यहाँ इंडिया पहले सर्च कर देना है। जैसे मैं यहाँ पर इंडिया सर्च कर देता हूँ, देखो यहाँ पर इंडिया आ गया है।
ऑटोमेटिक यहाँ पर टाइम फेच कर देगा। देन यहाँ पर यूएस डॉलर के जगह पर आप आईएनआर डाल सकते हो, अपने कंट्री का सिलेक्ट कर सकते हो। जैसे मैं इंडियन रुपीज डाल दिया, उसके बाद नेक्स्ट के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देनी है। अब आपको सबसे पहले कैटेगरी को सिलेक्ट करना है, जिसमें से जो भी आपका कैटेगरी है, तो मेरा यहाँ पर अदर है तो मैं अदर कर लेता हूँ, इसमें स्मॉल कर लेता हूँ क्योंकि मैं खुद यहाँ पर वर्क करता हूँ साइट पर। अब यहाँ पर देखो दो तीन तरह का, जैसे यहाँ पर मेजर कंटेंट मोनेटाइजेशन को यहाँ पर सर्च कर देना है और यहाँ पर टिकअप कर देना है दो चीज़ को, एनालाइज माई ऑनलाइन सेल। उसके बाद मैं क्रिएट के ऑप्शन पर क्लिक कर देता हूँ। थोड़ा सा वेट करना है। उसके बाद सबसे पहले आपको कंट्री सेलेक्ट करना होगा, जैसे कि मैं इंडिया से हूँ तो इंडिया को मैं सेलेक्ट कर देता हूँ। इंडिया को सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर टर्म्स एंड कंडीशन आ जाएंगे, जिसको एक्सेप्ट करना है। जैसे ही एक्सेप्ट करोगे यहाँ पर रीड कर सकते हो अगर रीड करना चाहो, और नीचे आपको आना है, इसको भी एक्सेप्ट कर देना है। देन यहाँ पर क्रिएट पर आपको क्लिक कर देनी है। अब हमारा अकाउंट क्रिएट हो चुका है। अब आपको यहाँ पर चूज करना है वेब। देन यहाँ पर देखो यहाँ एच टी पी पी है, H T P P S पर सेलेक्ट कर देना है। उसके बाद अपने वेबसाइट का नेम डालना है, सॉरी यू आर एल डालना है, तो यू आर एल को कॉपी कर देते हैं। उसके बाद मैं यू आर एल को यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ। ध्यान रहे एच टी पी पी एस आपने ऑलरेडी लगा रखा है, इसीलिए इसको हटा देना है। देन आपका वेबसाइट का जो भी नेम है, जैसे मैं यहाँ पर लिख देता हूँ टेक विद संदीप, क्योंकि मैंने एक डेमो बनाया है तो मैं इसको ऐसे लिख देता हूँ। अब आपको करना क्या है, क्रिएट स्ट्रीमिंग पर आपको क्लिक करनी है। अब आपको यहाँ पर अकाउंट सक्सेसफुल क्रिएट हो चुका है। अब आपको कोड डालने की जरूरत पड़ेगी, कुछ इस तरह से देखने को मिलेगा। नीचे में आपको यहाँ पर देखो कॉन्फ़िगर टैग सेटिंग पर आपको क्लिक कर देनी है। थोड़ा सा आपको वेट कर लेना है, जैसे इस पर क्लिक करोगे लोडिंग हो रहा है, थोड़ा सा आपको वेट करना है। उसके बाद यहाँ पर देखो कुछ इस तरह से देखने को मिल जाएगा, जिसमें आपको एडमिन के ऊपर पर क्लिक कर देना है। एडमिन पर जैसे ही क्लिक करोगे देन यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा इंस्टॉल दिस गूगल टैग, इसके ऑप्शन पर क्लिक कर देनी है। उसके बाद यहाँ पर थोड़ा सा वेट कर लेना है क्योंकि लोडिंग रहेगा। देन यहाँ पर देखो इंस्टॉल मैन्युअली का ऑप्शन आ रहा है, उसके ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। और यहाँ पर देखो एक कोड मिल जाएगा, इसी कोड को कॉपी कर लेना है और हेड सेक्शन के नीचे में आपको यहाँ पर पेस्ट करने के लिए बोल रहा है। इस कोड को कॉपी करने के लिए यहाँ पर कॉपी पर क्लिक करोगे कॉपी हो जाएगा। इस कोड को पेस्ट करने के लिए हेड सेक्शन के ऑप्शन पर चले जाना है जो ऊपर ही होता है। उसके बाद कंट्रोल यहाँ पर कंट्रोल भी से पेस्ट कर देना है। जैसे ही पेस्ट करोगे इसको भी सेव कर लेना है, थोड़ा सा आपको वेट करना है, ये भी यहाँ पर दस सेकंड का समय ले सकता है। देन यहाँ पर सेव इजीली हो जाएगी। कोड हमारा सक्सेसफुल सेव हो गया है। अब हम लोग देखते हैं कि क्या हमारे एच टी एम एल कोड है जो वेरीफाई होता है या फिर नहीं होता है। Google Analytics को मैं वेरीफाई नाउ पर क्लिक करता हूं। अब यहां पर थोड़ा सा वेट कर लेना है क्योंकि यहां पर दस से पंद्रह सेकंड का समय ले सकता है। अब ये चेक करेगा और यहाँ पर देखो verification सक्सेसफुल हो गया है। अब हमने यहाँ पर तीन चीज़ को वेरीफाई कर दिया है, बाकी को भी ऐसे ही करना है। जैसे अब हमें चेक करते हैं Google Tag Manager को वेरीफाई करते हैं। Google Tag Manager को वेरीफाई करने के लिए Google Tag Manager में आपका अकाउंट को सबमिट करना होगा। उसके लिए आपको करना क्या होगा, गूगल पर आना है, सिंपल सर्च करना है Google Tag Manager, क्योंकि टैग मैनेजर को हम वेरीफाई करते हैं तो यहाँ पर Google Tag Manager आ जाएगा। जैसे ही क्लिक करोगे यहाँ पर फर्स्ट नंबर का जो लिंक है इसको ओपन कर लेना है। देन यहाँ पर आपको वेबसाइट को सबमिट करना होगा। अब यहाँ पर जो आपने पहले से वेबसाइट लिंक करके रखी है वो यहाँ पर दिख जाएगा। देखो मेरा संदीप हब डॉट इन मैंने लिंक कर रखा है। अब नया अकाउंट बनाने के लिए क्रिएट न्यू पर आपको क्लिक कर देना है। देन यहाँ पर कंपनी नेम के जगह पर अपने वेबसाइट का नेम डालना है। जैसा कि मैंने बताया कि मैं अपने डेमो वेबसाइट का नेम डाल देता हूँ।
तो मैं यहाँ पर सिंपल दे देता हूँ टेक विथ संदीप। जैसे ही यहाँ पर टेक विथ संदीप डालोगे उसके बाद यहाँ पर कंट्री को सेलेक्ट करना है, जो भी कंट्री से हो। तो मैं तो इंडिया से हूँ तो मैं अपना इंडिया को सेलेक्ट कर लेता हूँ। देखो मैंने इंडिया को अपना सेलेक्ट कर लिया है। अब यहाँ पर ये बॉक्स को क्लिक करके चेक कर देना है। देन यहाँ पर वेबसाइट का यूआरएल को पेस्ट कर देना है सिंपल से। और यहाँ पर एच टी पी पी एस का इन्होंने हटाने के लिए बोल रहा है, तो इसको सबसे पहले ये जो आपने H T P P S लगा रखा है इसको सबसे पहले रिमूव कर देना है। रिमूव करने के बाद देखो आगे से भी हटा देना है और स्लैश कॉमा वगैरह इसमें नहीं रहने देना है। डायरेक्ट वेब के ऑप्शन पर आपको सेलेक्ट कर देना है। देन नीचे क्रिएट का ऑप्शन आएगा, इसके ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर टर्म्स एंड कंडीशन को रीड कर सकते हो, अदरवाइज यहाँ पर टिक कर कर यस कर सकते हो। जैसे ही क्लिक करोगे थोड़ा सा आपको वेट करना है, सेविंग हो रहा है, थोड़ा सा लोड लेगी। इस अकाउंट को जैसे ही सक्सेसफुल क्रिएट हो जाता है तब आपको दो तरह का कोड दिया जाता है जिससे आपको वेरीफाई करना होता है। सबसे पहला नंबर का कोड है जिसको कॉपी करना है, इसको हेड सेक्शन के नीचे में आपको पेस्ट करना है। जैसा कि यहाँ पर देखो Google Tag Manager का यहाँ पर जो हमने पहले टैग मैनेजर जो हमने एनालिटिक का कोड डाला था उसके नीचे ही आपको डालना है। तो हेड आपको यहाँ पर सर्च कर देना है। अगर हेड नहीं मिलता है तो यहाँ पर कंट्रोल एफ से और यहाँ पर हेड लिख देना है। जैसे हेड लिखोगे तो फर्स्ट नंबर पर ही मैनुअली होता है, सभी जितना भी आपने टेम्पलेट इंस्टॉल किया है तो सभी पर फर्स्ट नंबर पर ही होता है। जैसे मैं एंटर करूंगा देखो यहाँ पर येलो कलर का मुझे सिंबल दिखा दे रहा है क्योंकि ये फर्स्ट नंबर पर ही है। तो अब आपको करना क्या है, कंट्रोल यहाँ पर कंट्रोल भी से पेस्ट करना है। ध्यान रहे उसके नीचे आपको पेस्ट कर देना है। जैसे ही पेस्ट करोगे उसके बाद आपको चले आना है, क्योंकि यहाँ पर मैंने पहला कोड है उसको हमने यहाँ पर पेस्ट कर दिया है। सेकेंड कोड को पेस्ट करने के लिए सबसे पहले फर्स्ट कोड को सेव करोगे तो देखो जैसे मैं सेव करूंगा तो यहाँ पर सेव नहीं होगा, एक एरर आएगा जिसको अभी यहाँ पर सोल्व करके मैं दिखा दूंगा। सबसे पहले प्रोसेसिंग ले रहा है, थोड़ा सा आपको वेट कर लेना है क्योंकि एरर आ जाएगा जरूर, मुझे जानते हैं कि इसमें एरर जरूर आएगा। तो एरर आने से पहले आपको यहाँ पर जोर सोल्व जरूर करनी है। यहाँ पर मुझे बताया जा रहा है कि कॉलम एट नंबर पर आपको यहाँ पर एरर है, उसको सोल्व करना है। तो कैसे आपको सोल्व करना है, सबसे पहले मैं आपको जूम करके दिखा दे रहा हूँ। यहाँ पर एक कोड मिलेगा, देखो वन के जगह पर आपको यहाँ पर नहीं दिख रहा होगा तो इसको पहले मैं यहाँ पर जूम कर दे रहा हूँ। अब आपको आपको अच्छी तरह से पता लग गया होगा। अगर आपको अच्छी तरह से नहीं पता लगा तो आप अभी कोड को यहाँ पर जो एच टी एम एल का है उसको यहाँ पर पेस्ट कैसे करना है वो मैं यहाँ पर बता रहा हूँ। अभी वीडियो क्वालिटी भी हाई कर सकते हो। तो यहाँ पर देखो बराबर के जगह पर वन है, वन को सबसे पहले रिप्लेस कर देना है, हटा देना है। उसके जगह पर मैं जो लिख रहा हूँ वही आपको लिखना है। एट द रेट पहले से ही ए वाला जो सिंबल है एंड का वो ऑलरेडी लगा हुआ है, तो सिंपल से आपको स्मॉल में लिखना है ए एम पी। उसके बाद ए वाला जो कॉलम मैं अभी आपको डालने वाला हूँ वो आपको यहाँ पर दे देना है। इस तरह से आपको डालने के बाद देखो इस तरह से ब्लू हो जाएगा। अब मैं यहाँ पर सेव करके देख ले रहा हूँ क्या यहाँ पर सेव हो रहा है या फिर नहीं हो रही है। अब मेरा कोड यहाँ पर सक्सेसफुल अच्छी तरह से सेव हो चुका है। अब मुझे यहाँ पर जो सेकंड नंबर का कोड है उसको पेस्ट करने की ज़रूरत है। उसके लिए यहाँ पर बताया गया है कि बॉडी सेक्शन है जहाँ से ओपनिंग होता है वहाँ पर आपको यहाँ कोड है इसको पेस्ट करना है। उसके लिए इसको कॉपी करनी है। इस कोड को पेस्ट करने के लिए जो सेकंड नंबर का कोड है इसको पेस्ट करने के लिए आपको हेड सेक्शन का क्लोजिंग सेक्शन देखना होगा, क्योंकि उससे बाद ही बॉडी सेक्शन स्टार्ट होता है।
उसके लिए आपको यहाँ पर चले आना है एच कोड पर, मैं बार बार आपको ये भी बता रहा हूँ। और इसके लिए आपको यहाँ पर करना क्या है, कंट्रोल एफ करना है। उसके बाद यहाँ पर सर्च करना है, जो मैंने यहाँ पर स्क्रीन पर दिखा रहा हूँ उसको यहाँ पर सर्च कर देना है। ये रहा सिंबल, उसके बाद इंटर आपको प्रेस कर देना है। जैसे ही प्रेस करोगे यहाँ पर देखो बॉडी सेक्शन का है जो हेड सेक्शन है, हेड सेक्शन यहीं से क्लोज होता है, देन यहाँ पर बॉडी सेक्शन यहीं से स्टार्ट होता है। तो करना क्या है, मैं आपको यहाँ पर थोड़ा हाईलाइट कर दे रहा हूँ और यहाँ पर जूम भी करके आपको दिखा दे रहा हूँ। इसके नीचे आपको यहाँ पर जो बॉडी सेक्शन है उसी पर आपको पेस्ट करना है। देखो यहाँ पर हेड सेक्शन है जो क्लोजिंग हो रहा है और यहाँ से बॉडी सेक्शन है जो स्टार्ट हो रहा है। अब यहीं पर मुझे इंटर प्रेस करना है और यहाँ पर स्पेस क्रिएट करना है क्योंकि यहीं पर मुझे कोड को पेस्ट करना है। अब आपको इस कोड को कॉपी कर लेना है सिंपल सा और यहाँ पर पेस्ट करना है। पेस्ट करने के लिए आपको यहाँ पर क्लिक करना है और देखो यहाँ पर एक ब्लैंक हो जाएगा, ऑलरेडी हो गया है। उसके बाद यहाँ से कंट्रोल भी से यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ। उसके बाद मैं देख ले रहा हूँ सेव कर कर क्या एरर आ रहा है या फिर ये सेव हो जाएगा। अब मेरा यहाँ पर कोड है जो सक्सेसफुल सेव हो गया है, जो अभी मैंने आपको दिखाया। अब यहाँ पर करना क्या है, जो ऑलरेडी यहाँ पर मैंने कोड को पेस्ट कर दिया है। सबसे पहले मैं इसको जूम इन कर लेता हूँ। अब मैं इसको ओपन क्लिक कर देता हूँ क्योंकि मैंने ऑलरेडी कोड को पेस्ट कर दिया है। अब मैं वापस से यहाँ पर आ जाता हूँ Search Console में और वेरीफाई नाउ पर क्लिक करता हूँ, क्या ये वेरीफाई होता है या फिर कोई एरर आती है। तो थोड़ा सा आपको वेट करना है, ये वेरीफाई हो जाएगा। देखो मैंने बताया अभी सक्सेसफुल ऑलरेडी मैंने लाइव आपको दिखा दिया, वेरीफाई हो चुका है। अब मेरे यहाँ पर दो तरह के और चीज़ वेरीफाई करने होंगे। सबसे पहले Domain से, उसके बाद यहाँ पर देखो ऑलरेडी एच कोड से। तो एच कोड से आपको वेरीफाई तब भी होगा जब भी आपको पर यहाँ पर जो आपका वेबसाइट है, अगर वो वेबसाइट होस्टिंगर पर या फिर आपने किसी भी Domain पर यहाँ शिफ्ट कर रखा है, जैसे वर्डप्रेस पर आपने वेबसाइट को रन कर रहे हो, तो उस कंडीशन में इस फाइल को अपलोड करना होता है, तब जाकर ये वेरीफाई इजीली हो जाएगी। अब मुझे लास्ट में यहाँ पर Domain name का प्रोवाइडर है जहाँ को हमें वेरीफाइड करना होगा। इसको वेरीफाइड करने के लिए सिंपल सा इस पर क्लिक कर देना है। इसमें एक टर्म्स एंड कंडीशन की आप जब भी इसको वेरीफाई करने जाते हैं तो आपके वेबसाइट है जो Domain है वो डॉट इन डॉट कॉम किसी भी टॉप लेवल Domain होनी चाहिए, या X Y Z dot tech या फिर कोई भी एक Domain प्रीमियम होनी चाहिए, चाहे वो चीप हो बेस्ट हो जो भी हो वो होना चाहिए। लेकिन मेरे कंडीशन में यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पर मैंने तो ब्लॉग स्पॉट डॉट कॉम पर बनाया है, इसीलिए ये वेरीफाई नहीं हो सकता है। वेरीफाई करने के लिए अगर आपके पास है ऑलरेडी जो टॉप लेवल Domain है उसको कैसे करना है वो मैं आपको बता दे रहा हूँ, क्योंकि कई लोग के पास होता है, मोस्टली लोगों के पास, तो इसीलिए मैं आपको बता रहा हूँ। इसमें बताया गया है कि जो भी आप Domain खरीदे हो जहाँ से, जैसे गो डैडी हो गया, नेम चिप हो गया, उसको ओपन करना है। देन यहाँ पर ये वाला कोड है जिसको कॉपी करना है, सिंपल से वहाँ पेस्ट करना है, वेरीफाई नाउ पर क्लिक करना है, वेरीफाई हो जाएगा। तो मैं सिंपल के लिए मैंने संदीप हब डॉट इन जो Domain मैंने यहाँ पर खरीदा है उसको मैंने यहाँ पर ओपन कर लिया है। कैसे वेरीफाई करना है, सबसे पहले डीएनएस मैनेजमेंट पर को ऑप्शन पर आती है, वो सारा जितना भी Domain होता है सभी में मिल जाता है, इजीली उसको ओपन कर लेना है। जहाँ से आपने Domain को कनेक्ट किया है समझो वही डीएनएस मैनेजमेंट होता है। यहाँ पर सबसे पहले डब्ल्यू डॉट डॉट सेलेक्ट करना है, जैसे कि मैंने यहाँ पर कर दिया है। देन यहाँ पर सी नेम को सेलेक्ट करना है और यहाँ पर जो भी होता है, जैसे मैंने यहाँ भी आपको बताया ये वाला मैं जो अभी मैंने कोड को कॉपी किया था, यहाँ से देखो ये वाला मैंने कॉपी किया था, इसको सिंपल से यहाँ पेस्ट करना है। देखो यहाँ पर यहाँ सिंपल से जाना है, इसको सिंपल सा पेस्ट करना है। देन यहाँ सेव चेंजेज पर क्लिक करोगे तो सेव हो जाएगा। मैं यहाँ पर सेव नहीं करने वाला हूँ क्योंकि Domain नेम अलग है और ये यहाँ पर टॉप लेवल Domain इसमें से मैंने प्रीमियम बाय नहीं किया है, सिर्फ यहाँ पर संदीप हब डॉट इन वाला ही है जो मेरे blogger पर है। और बाकी मैंने यहाँ पर देखो जिस तरह से मैंने वेरीफाइड कर रखा है उस तरह से आपको करना है। और यहाँ पर वेरीफाई पर जैसे ही क्लिक करोगे तो वेरीफाइड हो जाएगा। देखो मैंने ऑलरेडी इसी Domain को मैंने वेरीफाई कर रखा है, यहाँ पर आप देख सकते हो संदीप हब डॉट इन और ये रहा जो डीएनएस मैनेजमेंट का है। तो सिंपल सा वेरीफाई हो जाएगा। अभी इस पर क्लिक करोगे तो वेरीफाई नहीं होगा क्योंकि ऑलरेडी दूसरे टॉप लेवल Domain है, तो इसीलिए मैं आपको अभी आपको बता दिया। इसी तरह से सारा चीज़ को वेरीफाई करने होते हैं। सिर्फ आपको यहाँ H T M L file type है इसको अपलोड करने होते हैं। अगर आपको यहाँ पर वर्डप्रेस पर वेबसाइट है तो ईजिली ये भी वेरीफाइड हो जाएगा, इसके लिए टेंशन नहीं लेना है। Domain के लिए अभी मैंने आपको बता दिया कि कैसे वेरीफाई करना है, मैंने भी यहाँ पर वेरीफाई किया है, सिर्फ मैंने यहाँ पर टैग मैनेजर को वेरीफाई नहीं किया था। तो चलो मैं यहाँ पर सारा चीज़ आपको लाइव करके दिखा दिया वेरीफाई कैसे करने होते हैं। और ये सब बहुत जरूरी होता है, जब तक अपने वेबसाइट को google search console में वेरीफाई नहीं करोगे आपका वेबसाइट को गूगल आइडेंटिफाई नहीं कर पाएगा और गूगल का ही क्राउलर है उसको समझ में नहीं आएगा कि आपका वेबसाइट क्या चीज़ का है। तो चलो मैं अगर गाइस इस तरह के वीडियो देखना चाहते हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बहुत मुझे मोटिवेट फील होता है। और किसी भी तरह का मुझे प्रॉब्लम लगता है, अगर आपको लगता है तो आप मुझे Instagram पर कॉन्टैक्ट कर सकते हो, संदीप संदीप blogging tips, जो कि मैं फ्री ऑफ कॉस्ट आपको हेल्प करने के लिए रेडी हूँ। सिर्फ आपको यहाँ पर फॉलो कर देना है और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।